बहुत दुगत घटना है पांच ओफिशली खबर आ रही है जबकि खबर आ रही है कि आट लोगों की डेथ होई है कई लोग जक्मी है तो मैं सरगार से पुछना चाहती हूँ क्या वह पूरी जिम्मेदारी ले रहे है और क्या रेलवे मिनिस्टर अपदान मंत्री ये बताए है तो क्या इसकी जिम्मेदारी लेंगे लापरवाही की जिम्मेदारी लेंगे तो ये रिस्पॉंसबिलिटी लेने के लिए तैयार है कि नहीं है तुम दूसरा मामला नीट से जोड़ा हुआ है जिसको लेकर दास नहीं दियाएगी दोसी कोई भी उपस्वाशन दियाएग लोग कई लाग बच्चे खास कर आप देखेंगे को मैकसिमम जो नीट की तेयारी कर रहे होते हैं काफी मिडल क्लास के होते हैं कई पेरेंस ने जमीन बेच बेच कर और अपने बच्चों को कोचिंग दिलाई होती है और बच्चे 24 घंटे में कई बच्चे 18-18 घंटे पेपर लीक वाला चिटिंग करके और घोटाले से निकल कर आ जाए तो ये बहुत जैदा स्टूडेंट के लिए धक्का लगने वाली चीज है और उपर से सरकार का ये कहना कि ऐसा कुछ पेपर लीक नहीं हुआ है आप जाके मिनिस्टर हम सुन रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि हुआ है और बिहार में तो तेरा तेरा गिरफतारियां भी हुई है और सरयाम दिख रहा है कि पेपर लीक में किसी को पचास लाग किसी को एक करोड रुपए इस तरह का लेंदिन भी हुआ है तो इसमें कड़ी से कड़ी करवाई होनी चाहिए और बिना सरकारी हस्चेप के बिना पदादिकारियों के मेल मिलाप के इतना बड़ा गोटाला पेपर लीक में नीट में नहीं हो सकता है तो यह बहुत गंभीर विशह है और स्टार्टिंग में हमें नहीं लगता है कि सरकार ने इसको गंभीरता से लिया